part69 श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। श्री Ramcharitmanas ayodhyakand. आरत कहें विचारी न काऊ, सूझ जुआरे आपन दाऊ। सुनि मुनि बचन कहत रघुराऊ, नाथ तुम्हारे हाथ उपाऊ।
दुखी लोग कभी विचार कर नहीं कहते, जुआरी को अपना ही धाव दाव सूझता है। मुनि के वचन सुनकर श्री रघुनाथ जी कहने लगे, हे नाथ, उपाय तो आपके ही हाथ में है।
सब कर हित रुख राउरी राखे, आय सुकिए मुदित फुर भाषे। प्रथम जो आय सुमो कह होई, माथे मानि करऊँ सिख सोई।
आपका रुख रखने में और आपकी आज्ञा को सत्य कहकर प्रसन्नता पूर्वक पालन करने में ही सबका हित है। पहले तो मुझे जो आज्ञा हो मैं उसी शिक्षा को माथे पर चढ़ाकर करूं।
पुनि जेहि कह जस कह गोसाई, सो सब भांति कटे सेवकाई। कह मुनि राम सत्य तुम भाषा, भरत सने विचारु न राखा।
फिर हे गोसाई, आप जिसको जैसा कहेंगे वह सब तरह से सेवा में लग जाएगा, आज्ञा का पालन करेगा। मुनि वशिष्ठ जी कहने लगे, हे राम, तुमने सच कहा, पर भरत के प्रेम ने विचार को नहीं रहने दिया।
तेहि ते कयऊँ बहोरी बहोरी, भरत भगति बस भई मति मोरी। मोरे जान भरत रुचि राखी, जी की जई सो शुभ शिव साखी।
इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, मेरी बुद्धि भरत की भक्ति के वश हो गई है। मेरी समझ में तो भरत की रुचि रखकर जो कुछ किया जाएगा, शिवजी साक्षी है, वह सब शुभ ही होगा।
भरत विनय सादर सुनई, करई विचारि बहोरी। करब साधु मत लोक मत, निपनय निगम निचोरी। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रव उस दशरथ अजिर बिहारी।
पहले भरत की विनती आदर पूर्वक सुन लीजिए, फिर उस पर विचार कीजिए। तब साधु मत, लोक मत, राजनीति और वेदों का निचोड़ निकालकर वैसा ही उसी के अनुसार कीजिए।
गुर अनुरागु भरत पर देखी, राम हृदय आनंदु विशेषी। भरतहि धर्म धुरंधर जानी, निज सेवक तन मानस बानी।
भरत जी पर गुरु जी का स्नेह देखकर श्री रामचंद्र जी के हृदय में विशेष आनंद हुआ। भरत जी को धर्म धुरंधर और तन मन वचन से अपना सेवक जानकर
बोले गुर आयस अनुकूला, बचन मंजु मृदु मंगल मूला। नाथ सपत पितु चरण दुहाई, भयउ न भुवन भरत सम भाई।
श्री रामचंद्र जी गुरु की आज्ञा के अनुसार मनोहर, कोमल और कल्याण के मूल वचन बोले, हे नाथ, आपकी सौगंध और पिताजी के चरणों की दुहाई है, मैं सत्य कहता हूँ कि विश्व भर में भरत के समान भाई कोई हुआ ही नहीं।
जे पद अंबुज अनुरागी, ते लोकहु वेदहु बड़ भागी। राउर जापर अस अनुरागु, को कहि सकई भरत कर भागु।
जो लोग गुरु के चरण कमलों के अनुरागी हैं, वे लोक में लौकिक दृष्टि से भी और वेद में पारमार्थिक दृष्टि से भी बड़भागी होते हैं। जिस पर आपका ऐसा स्नेह है, उस भरत के भाग्य को कौन कह सकता है।
लखि लघु बंधु बुद्धि सकुचाई, करत बदन पर भरत बड़ाई। भरतु कहीं सोई किए भलाई, अस कहि राम रहे अग अरगाई।
छोटा भाई जानकर भरत के मुंह पर उसकी बड़ाई करने में मेरी बुद्धि सकुचाती है, फिर भी मैं यही कहूंगा कि भरत जो कुछ कहे वही करने में भलाई है। ऐसा कहकर श्री रामचंद्र जी चुप हो रहे।
तब मुनि बोले भरत सन, सबु संकोचु तजि तात। कृपा सिंधु प्रिय बंधु सन, कहूँ हृदय कई बात। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउस दशरथ अजिर बिहारी।
तब मुनि भरत जी से बोले, हे तात, सब संकोच त्याग कर कृपा के समुद्र अपने प्यारे भाई से अपने हृदय की बात कहो।
सुनि मुनि बचन राम रुख पाई, गुर साहिब अनुकूल अघाई। लखि अपने सिर सबु छरु छरु भारू, कहि न सकई किछु करहि विचारू।
मुनि के वचन सुनकर और श्री रामचंद्र जी का रुख पाकर गुरु तथा स्वामी को भरपेट अपने अनुकूल जानकर सारा बोझ अपने ही ऊपर समझकर भरत जी कुछ कह नहीं सकते, वे विचार करने लगे।
पुलकि शरीर सभा भय ठाड़े, नीरज नयन नेह जल बाढ़े। कहब मोर मुनिनाथ निबाहा, एहि ते अधिक कहूँ मैं काहा।
शरीर से पुलकित होकर वे सभा में खड़े हो गए। कमल के समान नेत्रों में प्रेम अश्रुओं की बाढ़ आ गई। वे बोले, मेरा कहना तो मुनिनाथ ने ही निभा दिया। जो कुछ मैं कहना कह सकता था वह उन्होंने ही कह दिया। इससे अधिक मैं क्या कहूं।
मैं जानऊँ निज नाथ सुभाऊ, अपराधी पर कोह न काऊ। मोह पर कृपा सनेहु विशेषी, खेलत कुनिस न कबहु देखी।
अपने स्वामी का स्वभाव मैं जानता हूँ, वे अपराधी पर भी कभी क्रोध नहीं करते। मुझ पर तो उसकी उनकी विशेष कृपा और स्नेह है। मैंने खेल में भी कभी उनकी अप्रसन्नता नहीं देखी।
शिशुपन ते परिहरेउ न संगु, कबहु न कीन मोर मन भंगु। मैं प्रभु कृपा रीति जिहु जाओ जोही, हारेउ खेल जितावहि मोही।
बचपन से ही मैंने उनका साथ नहीं छोड़ा और उन्होंने भी मेरे मन को कभी नहीं तोड़ा। मेरे मन के प्रतिकूल कोई काम नहीं किया। मैंने प्रभु की कृपा की रीति को हृदय में भलीभांति अनुभव किया है। मेरे हारने पर भी खेल में प्रभु मुझे जिता देते रहे हैं।
मनुहु सनेह संकोच बस सनमुख कही न बैन। दरसन तृपित न आजु लगी प्रेम पियासे नैन। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउस दशरथ अजिर बिहारी।
मैंने भी प्रेम और संकोचवश कभी सामने मुंह नहीं खोला। प्रेम के प्यासे मेरे नेत्र आज तक प्रभु के दर्शन से तृप्त नहीं हुए।
विधि न सकेउँ सहि मोर दुलारा, नीच बीचु जननी मिस पारा। यह कहत मोहि आजु न शोभा, अपनी समुझि साधु सुचि का भा।
परंतु विधाता मेरा दुलार न सह सका। उसने नीच माता के बहाने मेरे और स्वामी के बीच अंतर डाल दिया। यह भी कहना आज मुझे शोभा नहीं देता, क्योंकि अपनी समझ से कौन साधु और पवित्र हुआ है। जिसको दूसरे साधु और पवित्र माने वही साधु है।
मातु मंदि मैं साधु सुचाली, उर अस आनत कोटि कुचाली। फरई की कोदव बाली सुसाली, मुक्ता प्रसव की संबुक काली।
माता नीच है और मैं सदाचारी और साधु हूँ, ऐसा हृदय में लाना ही करोड़ दुचारों के समान है। क्या कोदो की बाली उत्तम धान फला फल सकती है? क्या काली घोंघी मोती उत्पन्न कर सकती है?
सपनेहु दोष के लेसु न काहू, मोर अभाग उदधि अबकाहू। बिनु समुझे निज अघ परिपाकू, जारे जाए जननी कहि काकू।
स्वप्न में भी किसी को दोष का लेश भी नहीं है। मेरा अभाग्य ही अथाह समुद्र है। मैंने अपने पापों का परिणाम समझे बिना ही माता को कटु वचन कहकर व्यर्थ ही जलाया।
हृदय हेरि हार्यौं सब ओरा, एकहि भांति भले भल मोरा। गुरु गोसाई साहिब सिय रामू, लागत मोहि नीक परिणामू।
मैं अपने हृदय में सब और खोज कर हार गया, मेरी भलाई का कोई साधन नहीं सोचता। एक ही प्रकार भले ही मेरा भला है, वह यह है कि गुरु महाराज सर्वसमर्थ हैं और श्री सीता राम जी मेरे स्वामी हैं। इसी से परिणाम मुझे अच्छा जान पड़ता है।
साधु सभा गुरु प्रभु निकट, करऊँ सुथल सति भाऊ। प्रेम प्रपंचु की झूठ फुर, जानहि मुनि रघुराऊ। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउस दशरथ अजिर बिहारी।
साधु साधुओं की सभा में गुरुजी और स्वामी के समीप इस पवित्र तीर्थ स्थान में मैं सत्य भाव से कहता हूँ, यह प्रेम है या प्रपंच, झूठ है या सच, इसे मुनि वशिष्ठ जी और अंतर्यामी श्री रघुनाथ जी जानते हैं।
जय सिया राम।
जय सिया राम।
जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। आरती विजय हनुमान कला की, दोष जलन रघुनाथ कला की। जाके बल से गिरिवर कांपे, रोग दोष जग निकट न झांके। अंजनी पुत्र महाबलदाई, संतन के प्रभु सदा सहाई। बेगी रघुनाथ पठाए, लंका जाई असुर दिखाए। लंका सुकोट समुद्र दिखाई, जात पवन सुत बाण लगाई। लंका जाई असुर दल मारे, सिया राम जी के काज सवारे। लक्ष्मण सुरक्षित परे सकारे, आन सजीवन बाण उबारे। बैठी पताल तोरी हम तारे, अहि रावण की भुजा उखारे। बाएँ भुजा असुर दल मारे, दाहिने भुजा संत जन तारे। सुर नर मुनि आरती उतारे, जय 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 हनुमान गोसाई। कंचन थाल कपूर शाही, आरती करत अंजना माई। जो हनुमान की आरती गावे, बसि वैकुंठ परम पद पावे।